हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT KE BAZAAR पर। फ्रेंड्स, अपने को कल से Garuda ipo ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। कंपनी की पूरी डिटेल्स और क्या ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रही है, ग्रे मार्केट प्रीमियम के बेसिस पर क्या अप्लाई करना चाहिए या avoid करना चाहिए, सारी जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो के अंदर। बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है बाजार का क्या हाल चल रहा है। बाजार में लगातार गिरावट है और आज गिरावट मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में सबसे ज़्यादा हुई, जिसके चलते काफ़ी सारा पैसा आज निवेशक खोते हुए देखने को मिले। पिछले तीन दिनों के अंदर 22 लाख करोड़ रुपए दोस्तों यहाँ पर निवेशक खोते हुए देखने को मिले, जिस हिसाब से बाजार गिरते हुए देखने को मिले। बाकी यहाँ पर Garuda ipo की बात करें तो 250 करोड़ से ज़्यादा का इशू है, तो सर्किट फिल्टर भी यहाँ पर 20% का रहेगा। 264 करोड़ का कुल मिलाकर इशू है, जहां पर 174 करोड़ का आप कह सकते हैं फ्रेश इशू है और 90 करोड़ का यहां पर कंपनी ओएफएस लाती हुई देखने को मिली है। रही बात इशू की, तो 8 तारीख यानी कल ओपन होगा, 10 तारीख को क्लोज हो जाएगा। 95 रुपीज़ के 157 शेयर्स आपको मिलते हुए देखने को मिलेंगे and 50% portion QIB, 35% portion retailers and 15% portion यहाँ पर HNI कैटेगरी के लिए। तो ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है इस आईपीओ का। एंड यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करेंगे तो 270, 234 करोड़ कंपनी का एसेट्स है, 11.88 करोड़ कंपनी का आप कह सकते हैं पिछले कुछ महीनों का रेवेन्यू रहा है। बाकी अपन इसको नेग्लेक्ट करते हैं, अपन 31 मार्च के रेवेन्यू पढ़ते हैं। तो बेसिकली 228 करोड़ की कंपनी का एसेट्स थे, 154 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू है, 37 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट है, नेटवर्थ 119 करोड़, रिजर्व्स एंड सरप्लस 81.65 करोड़ और बोरोइंग सिर्फ 15 लाख रुपए की। तो ओवरऑल बढ़िया शानदार कंपनी के दोस्तों आप फंडामेंटल्स है। एक टाइम पर कंपनी का 11 करोड़ का वो था डेट और अभी घटकर सिर्फ 15 लाख का डेट हो चुका है। तो डेट कंपनी डिक्रीज कर रही है। रेवेन्यू कंपनी का दोस्तों यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है, 77 करोड़ से बढ़कर कंपनी का रेवेन्यू 154 करोड़ पर आया है, प्रॉफिट 18 करोड़ से बढ़कर 36 करोड़ पर आया है। लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पर प्रॉफिट और रेवेन्यू जो है वो घटता हुआ देखने को मिला है। तो ये कंसर्न है, बट ओवरऑल कंपनी अच्छा कामकाज कर रही है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो आरओई कंपनी का लगभग 37% का है, R O C 46.69% का है, R O N W 31% का है और P B by B V ratio 6 का है और पैट मार्जिन 24% का है। तो ये बहुत फंडामेंटली अगर आप देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी नजर आती हुई देखने को मिल रही है। लेकिन सवाल उठता है मार्केट का। अभी मार्केट की स्टेबल जो बोलूँगा, स्टेट जो मैं बोलूँगा वो अनस्टेबल नज़र आती हुई देखने को मिल रही है। बाजार बॉटम ही नहीं बना रहे, लगातार लगातार गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। एक बार अगर बाजार में बॉटम बन जाएगा तो उसके बाद आईपीओ में अपने को एक्शन देखने को मिलेगा। अभी अपन ने देखा तीन तीन आईपीओ लिस्ट हुए थे, आर्केड, नॉर्दर्न और ये, ये तीनों आईपीओ ने खराब लिस्टिंग करी। लेकिन उसके बाद अपने देखा कि के आर एन बहुत अच्छी लिस्टिंग किया, फिर डिफ्यूजन 20% की लिस्टिंग किया। तो अभी आप कह सकते हैं बाजार का आईपीओ की सिचुएशन देखेंगे तो 50-50 नज़र आती हुई देखने को मिल रही है। एंड अब तक अगर आप देखेंगे तो इस आईपीओ के अंदर सब्सक्रिप्शन दो ब्रोकर से सब्सक्राइब की सलाह दी है, लेकिन मेंबर्स ने यहाँ पर avoid की सलाह दी है और एक ब्रोकर ने भी यहाँ पर avoid की सलाह दी है, क्योंकि मार्केट में अनस्टेबिलिटी जिसके चलते लिस्टिंग का कुछ अते पते भी नजर नहीं आ रहे। तो मैं भी यही कहूँगा दोस्तों, ग्रे मार्केट प्रीमियम पहले आप देख लीजिए, दस रुपये का प्रीमियम चाणक्य की वेबसाइट पर और शेयर मार्केट आईपीओ ऐप पर 12.6 थ्री परसेंट का प्रीमियम। तो मैं यही कहूँगा, इस आईपीओ में सलाह यही दूंगा कि जो रिस्की निवेशक है, जो रिस्की निवेशक है यानी कि जो रिस्क लेना चाहते हैं दस परसेंट ऊपर दस परसेंट नीचे, इस रेंज के बीच में भी अगर खुलता है तो उनको कोई दिक्कत नहीं है, वही लोग इसके अंदर पैसा लगाए। बाकी जो लोग आप कह सकते हैं रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, जो लोग वेट कर रहे हैं आगे जो आईपीओ आ रहे हैं तो उसमें आप ज़रूर पैसा लगाएं, तो उन लोगों के लिए मैं यही कहूँगा कि आप avoid करके चले इस आईपीओ को। तो ये दो स्ट्रैटेजी रहेगी। बाकी ओवरऑल अपना अपना रिस्क है, अपना अपना एडवाइजर से सलाह लेकर ही आप कह सकते हैं किसी आईपीओ में अप्लाई avoid करें। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you this video.